दोस्तों, क्या हुआ जब अचानक प्रकट हुई अयोध्या में माता सीता? जी हां, माता सीता को कौन नहीं जानता। यह वही सीता है जिन्होंने अपने पति के लिए चौदह वर्ष वनवास में गुजरे थे, जबकि वनवास तो सिर्फ राम को मिला था। धन्य थी वह माता सीता जो इतनी स्वाभिमानी स्त्री थी, जिन्होंने अपने पति साथ में भी साथ नहीं छोड़ा, तो भला आज कैसे छोड़ सकती है। जब उनके प्रभु राम की प्राण प्रतिष्ठा हो रही है तो वह भला कैसे अकेली रह सकती है। साथियों, कुछ दिनों से अयोध्या चर्चा का विषय बना हुआ है। वहां एक से बढ़कर एक चमत्कार देखने को मिल रहे हैं। कभी गिद्धों का झुंड तो कभी भालू और बंदरों का झुंड देखने को मिल रहा है। लेकिन जब गिद्ध, भालू और बंदर अपने प्रभु राम की प्राण प्रतिष्ठा में शामिल हो रहे हैं तो माता सीता भला पीछे कैसे रह सकती थी। वह भी अपने प्रभु राम के कार्य में शामिल होना चाहती है। दोस्तों, माता सीता ने पहले लोगों के कहने पर अपने प्रभु राम को छोड़ दिया था और वह धरती माता की गोद में समा गई थी। लेकिन जैसे ही उन्हें पता चला कि प्रभु अयोध्या आ रहे हैं तो वह दौड़ती हुई चली आई अपने प्रभु से मिलने के लिए। लेकिन दोस्तों, आखिर क्यों माता सीता प्रभु श्री राम से अलग हुई थी, इसके बारे में क्या आपको पता है? चलिए, नहीं पता है तो मैं आपको बताता हूं। दोस्तों, लंका पर विजय पाकर तथा रावण को युद्ध में मारकर जब प्रभु श्री राम अपनी भार्या देवी सीता को आजाद कर लाए थे, जिसके बाद में अपना वनवास काल पूरा होने के उपरांत वे अयोध्या लौटकर राजा की गद्दी पर बैठ गए थे, जिसके बाद श्री राम के सारी प्रजा तथा उनके भक्तों को लगने लगा था कि अब श्री राम के जीवन के कठिन समय का हमेशा हमेशा के लिए अंत हो गया है। परंतु क्या सच में ऐसा हुआ था? नहीं, क्योंकि उसके बाद तो श्री राम और देवी सीता के जीवन में ऐसा कुछ घटित हुआ था जिसका उस समय में किसी को अंदाजा तक नहीं था। शायद आप में से कुछ लोग ये समझ गए होंगे कि हम देवी सीता का श्री राम के महल छोड़कर जंगल में वनवासियों जैसा जीवन व्यतीत करने के बारे में बात कर रहे हैं। जी हां, आप सही समझ रहे हैं। पहले अपनी पवित्रता का प्रमाण देने के लिए अग्नि परीक्षा तो बाद में राजमहल से निकाल दिया जाना। देवी सीता ने अपने जीवन काल में बहुत से कठिन परिस्थितियों का सामना किया। उन्होंने अकेले ही अपने पुत्रों का पालन पोषण किया। मगर आज भी आप में से बहुत से लोग होंगे जो ये जानने के इच्छुक हैं कि आखिर क्यों श्री राम ने अपनी पत्नी देवी सीता को छोड़ा, क्योंकि शास्त्रों में उनके और देवी सीता के संबंधों को बहुत ही मधुर दर्शाया गया है। तो आखिर ऐसा क्या कारण था कि देवी सीता ने अपनी पत्नी देवी सीता, जिनके लिए उन्होंने रावण का नामो निशान मिटा दिया, उनका ही त्याग कर दिया? चलिए आइए जानते हैं। धार्मिक शास्त्रों के अनुसार जब भगवान श्री राम को चौदह वर्षों का वनवास मिला तो वे अकेले ही वनवास पर जाना चाहते थे, लेकिन माता सीता ने उनके साथ चलने का निर्णय लिया।
बता दें, शास्त्रों में किए वर्णन के अनुसार माता सीता का यह स्वतंत्र निर्णय था। कैकई ने केवल श्री राम को वनवास भेजना चाहा था। वनवास काल के आखिर के वर्षों के दौरान रावण द्वारा माता सीता का अपहरण कर लिया गया था। यही मूल कारण था कि भगवान श्री राम ने लंका की चढ़ाई की और रावण का वध किया। शास्त्रों के अनुसार जब श्री राम लंका विजय के बाद अयोध्या वापस आए तो कुछ दिनों बाद श्री राम के गुप्तचरों ने उन्हें बताया कि उनकी ही प्रजा में कुछ लोग माता सीता की पवित्रता पर संदेह कर रहे हैं, जबकि माता सीता ने रावण के राज्य से लौटकर आकर अग्नि परीक्षा भी दी थी। परंतु इसके बावजूद माता सीता की पवित्रता पर सवाल उठाए जाने लगे। शास्त्रों के अनुसार तब प्रभु श्री राम को पिता दशरथ द्वारा सिखाया गया राजधर्म याद आ गया, जिसमें राजा दशरथ ने उन्हें सिखाया था कि एक राजा का अपना कुछ नहीं होता, सब कुछ राज्य का ही होता है। बल्कि आवश्यकता पड़ने पर अगर राजा को अपने राज्य और प्रजा के हित के लिए अपनी स्त्री, संतान, मित्र, यहां तक कि प्राण भी त्यागने पड़े तो उसमें संकोच नहीं करना चाहिए, क्योंकि राजा के लिए उसका राज्य ही उसका मित्र है तथा उसका परिवार होता है। प्रजा की भलाई ही उसका सर्वोपरि धर्म है। तो असल में यह कारण था कि भगवान श्री राम ने माता सीता को छोड़ने का मन बना लिया। ऐसा करने के पीछे उनका एक ही कारण था, जो था अपने राजधर्म का पालन करना। शास्त्रों के अनुसार देवी सीता जब गर्भवती थीं, तब उनकी एक दिन तपोवन घूमने की इच्छा हुई, जो इच्छा उन्होंने श्री राम से व्यक्त की। जिसके बाद श्री राम ने भाई लक्ष्मण से कहा कि वे सीता को तपोवन में छोड़ आएं। धार्मिक किंवदंतियों के अनुसार लक्ष्मण जी ने तपोवन में पहुंचकर अत्यंत दुखी मन से देवी सीता से कहा, माते, मैं आपको अब यहां से वापस नहीं ले जा सकता, क्योंकि यही महाराज की आज्ञा है। और वहां से माता पिता महर्षि वाल्मीकि के आश्रम चली गई और वहां पर उन्हें दो पुत्र प्राप्त हुए। उन पुत्रों का नाम था लव और कुश। दोस्तों, वाल्मीकि रामायण के उत्तरकांड के अनुसार जब एक बार लव और कुश प्रभु श्री राम के दरबार में लव और कुश राम कथा सुनाते हैं, सीता के त्याग और तपस्या का वृतांत सुनकर भगवान राम ने अपने विशिष्ट दूत के द्वारा महर्षि वाल्मीकि के पास संदेश भिजवाया, यदि सीता का चरित्र शुद्ध है और वे आपकी अनुमति ले यहां आकर जन समुदाय में अपनी शुद्धता प्रमाणित करें और मेरा कलंक दूर करने के लिए शपथ करें तो मैं उनका स्वागत करूंगा। यह संदेश सुनकर वाल्मीकि माता सीता को लेकर दरबार में उपस्थित हुए। काशाय वस्त्रधारिणी सीता की दीनहीन दशा देखकर वहां उपस्थित सभी लोगों का हृदय दुख से भर आया और वे शोक से विकल हो आंसू बहाने लगे।
वाल्मीकि बोले, श्री राम, मैं तुम्हें विश्वास दिलाता हूं कि सीता पवित्र और सती है। कुश और लव आपके ही पुत्र हैं। मैं कभी मिथ्या भाषण नहीं करता। यदि मेरा कथन मिथ्या हो तो मेरी संपूर्ण तपस्या निष्फल हो जाए। मेरी इस साक्षी के बाद सीता स्वयं शपथ पूर्वक आपको अपनी निर्दोषिता का आश्वासन देंगी। तत्पश्चात श्री राम सभी आर्षि मुनियों, देवताओं और उपस्थित जनसमूह को लक्ष्य करके बोले, हे मुनि एवं विज्ञजनों, मुझे महर्षि वाल्मीकि जी के कथन पर पूर्ण विश्वास है, परंतु यदि सीता स्वयं सबके समक्ष अपनी शुद्धता का पूर्ण विश्वास दें तो मुझे प्रसन्नता होगी। राम का कथन समाप्त होते ही सीता हाथ जोड़कर नेत्र झुकाए बोली, मैंने अपने जीवन में यदि श्री रघुनाथ जी के अतिरिक्त कभी किसी दूसरे पुरुष का चिंतन न किया हो तो मेरी पवित्रता के प्रमाण स्वरूप भगवती पृथ्वी देवी अपनी गोद में मुझे स्थान दें। सीता के इस प्रकार शपथ लेते ही पृथ्वी फटी, उसमें से एक सिंहासन निकला। उसी के साथ पृथ्वी की अधिष्ठात्री देवी भी दिव्य रूप में प्रकट हुई। उन्होंने दोनों भुजाएं बढ़ाकर स्वागत पूर्वक सीता को उठाया और प्रेम से सिंहासन पर बिठा लिया। देखते देखते सीता सहित सिंहासन पृथ्वी में लुप्त हो गया। सारे दर्शक स्तब्ध से यह अभूतपूर्व दृश्य देखते रह गए। इस संपूर्ण घटना से राम को बहुत दुख हुआ। उनके नेत्रों से अश्रु बहने लगे। वे दुखी होकर बोले, मैं जानता हूं मां वसुंधरे, तुम ही सीता की सच्ची माता हो। राजा जनक ने हल जोतते हुए तुमसे ही सीता को पाया था, परंतु तुम मेरी सीता को मुझे लौटा दो या मुझे भी अपनी गोद में समा लो। श्री राम को इस प्रकार विलाप करते देख ब्रह्मादि देवताओं ने उन्हें नाना प्रकार से सांत्वना देकर समझाया। इसके बाद अनेकों वर्षों तक राज्य करने के बाद राम जी भी भाइयों और कुछ अयोध्या वासियों समेत सरयू में उतरते गए और एक एक करके सब वैकुंठ पहुंच गए। इससे पूर्व उन्होंने लव को लवपुरी नगर में राज्य दिया, जबकि कुश अयोध्या के राज्य सिंहासन सौंपा। लेकिन दोस्तों, जब माता सीता धरती माता की गोद में बैठी तो प्रभु श्री राम से कहीं कि हे स्वामी, मेरा जब भी जन्म हो मैं आपकी ही पत्नी बनूं। दोस्तों, अब जब उनके प्रभु राम की प्राण प्रतिष्ठा हो रही है तो वह भला कैसे अकेली रह सकी है। दोस्तों, इस बात पर आपका क्या विचार है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और हां दोस्तों, अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें और कमेंट बॉक्स में जय श्री राम हर हर महादेव अवश्य लिखें। धन्यवाद।